क्या नाब मैं मेरा नाबल मास रजदा है अच्छा कहां रहती हैं आप मैं पट्ना बिहार से हूँ अच्छा बिहार से आई हैं जी क्या लगता इस टाइम क्या माहूल इस बार जो है लोग सभा चुनाओ का मुझे लगता है इस बार भी बीजेपी जीतेगी जीतेगी क्योंकि लोग उन्हें बहुत जादा सपोर्ट करते हैं मोदी जी को इसलिए लेकिन बिपच्छ वाले कहते हैं कि जब से मोदी जी आया है तब से बेरोजगारी जादा हो गया है लोगों के पास काम नहीं है मुझे साथ होने परिमेर की फेल की पासिक परसिपी लोग जादां पसंद करते हैं आपको क्यों मुझे नहीं पसंद करनेगी उनके आने से बहुत सारीचीज़ें बदल गई है जैसे कि नोट बंदी हुआ है, उसमें कितना नुक्सान हुआ है सब लोगों का, कितनी लोगों की जॉब गई है उसमें, तो मुझे लगता है कि BJP को इस बार नहीं जीतना चाहिए. लेकिन जो है, आपने कहा कि लोग परेशान है, लेकिन फिर भी BJP आएगी, तो क्यों आना चाहिए फिर BJP को? क्योंकि उनके फॉलवर्स जादा है, अंदभक्त जिसे कहते हैं. आपने कहा कि अंदभक्त कहते हैं, किसको अंदभक्त कहा जाता है? जिनको किसी चीज़ का नॉलेज्ज नहीं होता है, बस वो उन्हें पसंद करते हैं. बीजेपी को जादा है, उनके फेवरेट है, आपने कि नॉलेज्ज नहीं, यानि कि एक तिहाई देश का एक तिहाई हिस्सा जो है, एक तिहाई जो मत है, बहुमत, लोग जो है, बीजेपी को इस समय सपोर्ट कर रहे हैं, और उनको जानकारी नहीं है, या अंदभक्त हैं हाँ, वो है अंदभक्त मेरे कॉर्डिंग, एक तिहाई देश का एक तिहाई आबादी अंदभक्त है, आइ थिंग, क्योंकि जो भी होता है, बस वो लोग दे देते हैं जाके, मोधी का जो योजना है, तमाम योजना है, खास करके महिलाओं के लिए भी योजना रहा है, खा के साथ अगर अच्छा हुआ है तो एक बेटर ऑप्शन है उनके लिए जरूरी नहीं है कि अगर सौ में कुछ चीज़े अच्छी हो जाती है तो इनसान अच्छा होता है मुझे लगता हुआ और अच्छी को फटाया क्यों जाए क्यों मटलब उनको वोट ना करा चेका गैसिकर नोट बंदी नोट बंदी के नोटबंदी के बाद 2011 में पूर बहुमत से भी जादा मतों के साथ बीजेपी सरकार बनाई अगर करफसन होता तो देश जो है देख रहा था क्योंकि जैसे आपके भी मत हैं ऐसे तमाम लोगों के मत हैं तो बहुमत ना मिलता अगर करफसन होता नोटबंदी उसके तो था कि अपका ये भीचार था ठीक है लेकिन जैसे घाएगा मुझे अब जाने दो आथ लेकिन ये बात बताते जाए अगर मोधी ना पर्धान मंतरी बने तो कौन पर्धान मंतरी बनाजी बनाचिए लगता है कॉंग्रेस को बिना परधान मंतरी कि बात कर रहे हैं मुझे तो ऐसा नहीं लगते कोई भी बनेगा उसको सारी चुझे सुधर जाएगी बढ़ फिर भी किसी को तो बनना ही है तो आइध थेंक राहूल गानी बने तो वो सही रहेगा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद किंति